अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, I hope कि आप लोगों की एग्ज़ाम की तैयारी अच्छी जा रही होगी। हमारा आज का लेक्चर letter writing के बारे में है। तो आज हम देखेंगे कि फेडरल बोर्ड का class 11 English का जो पेपर है उसमें letter writing का format क्या होता है। तो बोर्ड का जो प्रेस्क्राइब्ड format है वो क्या होता है फेडरल बोर्ड class 11 English का। तो आज के लेक्चर में हम ये देखेंगे। तो ये एक जनरल और formal format होगा letter writing का, जो आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन हम स्पेसिफिकली बात करेंगे कि इसको आप class 11 English का जो फेडरल बोर्ड का एग्ज़ाम का जो पेपर है उसमें एक्चुअल format कैसे यूज़ करेंगे। तो हमारा जो टॉपिक है letter writing का वो है write a letter to the editor of a newspaper about the fuel price rise and its effects on the public. ठीक है, हमने जो लेटर लिखना है वो फ्यूल प्राइस राइज के बारे में लिखना है, ठीक है, और उसके जो पब्लिक पे इफेक्ट्स हैं उसके बारे में लिखना है। और किसको लिखना है हमने ये लेटर जो हमने लिखना है वो editor of a newspaper को लिखना है। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि इस लेटर का जो बोर्ड का जो प्रेस्क्राइब्ड जो format है वो एक्चुअल क्या होगा। तो सपोज़ कि ये आपकी आंसर शीट है और इस पे आपने इस लेटर को राइट करना है। तो मैं लाइन बाय लाइन इसको एक्सप्लेन करूंगा, तो अच्छी तरह से आपने इसको जो है ना शुरू से लेके एंड तक देखना है ताकि आपको सही समझ आ सके कि आपने कहाँ पे कितनी स्पेस देनी है और क्या करना है। ठीक है, तो लेटर को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले आपने लिखना है जी, फर्स्ट लाइन में लिखना है एग्जामिनेशन हॉल। ठीक है, एग्जामिनेशन हॉल लिखा आपने। देखें एग्जामिनेशन का ई कैपिटल है, हॉल का एच कैपिटल है और उसके बाद कॉमा डालना आपने। ठीक है, फिर उसके बाद आपने नीचे वाली लाइन पे चले जाना है और यहाँ पे आपने लिखना है सिटी ABC। अब देखें सिटी के बाद हमने कॉलन डाला है, दो डॉट्स हैं, कॉलन इसे कहते हैं, और उसके बाद है ABC, और इसमें कोई कॉमा या कोई डॉट यहाँ पे हमने नहीं डाला। ठीक है, और उसके बाद आपने उससे नीचे वाली थर्ड लाइन में चले जाना है और यहाँ पे आपने डेट लिखनी है। तो date for example May 31, 2023, तो इस तरह आपने ये डेट लिख देनी है। ठीक है, तो ये जो आपने लिखा है तो ये बेसिकली ये जो एड्रेस है ये सारा एड्रेस किसका है, ये राइट करने वाले का है। ठीक है, जो सेंडर है, जो लेटर लिख रहा है, तो आप लेटर लिख रहे हैं तो ये एक्चुअल में आपका एड्रेस है। ठीक है, फिर उसके बाद हमने एड्रेस लिखना है उस बंदे का या उस अथॉरिटी का जिसको आपने ये लेटर लिखना है। यानी हमने रेसिपिएंट का एड्रेस लिखना है, ठीक है, रेसिपिएंट का एड्रेस लिखना है जिसको हम ये लेटर लिख रहे हैं। तो हमने यहाँ पे एक लाइन की स्पेसिंग देनी है, तो ठीक है, एक लाइन की जगह छोड़नी है और फिर हमने रेसिपिएंट जो है उसका एड्रेस लिखना है। तो उसका एड्रेस हम कैसे लिखेंगे, क्योंकि हमने ये जो लेटर है एक न्यूज़पेपर एडिटर को लिखना है, तो हम क्या लिखेंगे, the editor, उसके बाद कॉमा the news, फिर कॉमा और उसके बाद CTDEF, ठीक है। तो हमने देखें the editor में द और द का टी कैपिटल है और एडिटर का ई कैपिटल है, और उसके बाद कॉमा है, फिर the news, ठीक है, यहाँ पे एन कैपिटल है, फिर कॉमा है, उसके बाद हमने सिटी लिखना है DEF, ठीक है। और अगर DEF means कि ये कोई डिफरेंट सिटी है, तो आपका सिटी ABC है, ठीक है, और यहाँ जो रेसिपिएंट है जिसको आप लेटर लिख रहे हैं तो उसका जो एड्रेस है, उसका जो सिटी है वो DEF है, यानी कोई डिफरेंट सिटी है। अगर उसका भी सेम सिटी है तो आप यहाँ पे भी ABC लिख सकते हैं। उसके बाद आपने फिर यहाँ पे क्या करना है कि एक लाइन की स्पेसिंग देनी है, एक लाइन की जगह छोड़नी है और उसके बाद फिर आपने यहाँ पे सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट में आपने ये लिखना है कि आपका जो लेटर है उसका टॉपिक क्या है, किस बारे में आप लेटर जो है वो लिख रहे हैं। तो सब्जेक्ट में आपने उसके सामने लिख देना है rise of fuel price and its effects, यानी जो भी आपका टॉपिक है वो आपने यहाँ पे लिख देना है। लेकिन यहाँ पे सब्जेक्ट लिखते हुए एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो आपने ये देखनी है कि आप देखें यहाँ पे सब्जेक्ट का हर जो मेन वर्ड है उसका फर्स्ट लेटर कैपिटल है। जिस तरह देखें राइज का आर कैपिटल है, फ्यूल का एफ कैपिटल है, प्राइस का पी, ठीक है, इट्स का आई कैपिटल है, इफेक्ट्स का ई कैपिटल है। ये मेन वर्ड्स और बीच में जो प्रेपोजिशंस वगैरह होते हैं लाइक ऑफ और कंजंक्शंस वगैरह, जो कॉमन जो वर्ड्स होते हैं उनको आपने कैपिटल नहीं करना, सिर्फ जो मेन वर्ड्स हैं उनके फर्स्ट लेटर्स को आपने कैपिटल लिखना है। यानी ये जो हेडिंग का फॉर्मेट होता है, तो ये बेसिकली एक हेडिंग है, सब्जेक्ट में आपने हेडिंग लिखनी होती है। तो हेडिंग में क्या होता है कि आपने हर मेन वर्ड का जो फर्स्ट लेटर है वो आपने कैपिटल में लिखना होता है। अच्छा, उसके बाद फिर आपने फिर एक लाइन की स्पेसिंग देनी है, एक लाइन की जगह छोड़नी है और उसके बाद फिर आपने लिखना है सर। तो सर में देखें एस कैपिटल होगा और उसके बाद कॉमा होगा, ठीक है। और फिर उसके बाद आपने यहाँ से जो है वो लेटर अपना स्टार्ट कर लेना है। तो देखें फर्स्ट लाइन कहाँ से स्टार्ट करेंगे, बिल्कुल देखें जहाँ से आपने सब्जेक्ट लिखा था, जिस तरह के राइज, तो राइज के एग्जैक्टली नीचे से आपने यहाँ जाके जो है वो फर्स्ट लाइन लिखना स्टार्ट करनी है, अपने लेटर को स्टार्ट करना है। तो ये लेटर का जो फर्स्ट पैराग्राफ होगा ये इंट्रोडक्शन होगा। तो आपने जो लेटर का इंट्रोडक्शन देना है कि ये आप लेटर जो है वो किस लिए आप लिख रहे हैं, ठीक है, उसकी रीज़न क्या है। तो आप यहाँ पे जिस तरह लिख सकते हैं कि I am writing to express my deep concern regarding the alarming rise in fuel prices and its profound effects on individuals, businesses and the overall economy.
The recent surge in fuel costs has significantly impacted various aspects of our lives. ठीक है, इस तरह आपने लिख दिया। तो अब आगे मैं लाइंस नहीं ले रहा, जनरली पैराग्राफ्स को यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ आपके लिए। तो अब ये इसका सेकंड पैराग्राफ है, यानी अब बॉडी जो है वो लेटर की स्टार्ट हो जाती है। तो फर्स्ट में आपने लेटर का जो इंट्रोडक्शन होता है वो इंट्रोडक्शन पैराग्राफ होता है, ठीक है। और इंट्रोडक्शन के बाद जो आपने सेकंड, थर्ड, फोर्थ पैराग्राफ है, ये बॉडी होती है लेटर की। तो अब बॉडी पैराग्राफ्स में आपने यहाँ पे लिख दिया, the continuous increase in fuel prices has had a domino effect on our society. It has directly affected transportation costs, causing an upsurge in prices for public transportation, taxis and ride-sharing services. This burdens the already strained budgets of commuters, making daily travel more expensive and less accessible for many individuals, especially low-income earners and marginalized communities. ठीक है, तो यहाँ पे आपने जो भी इसके इफेक्ट्स हैं वो लिख दिए। फिर और आप इसमें ऐड करना चाहेंगे, like moreover the rise in fuel prices has had a detrimental impact on small businesses and industries that heavily rely on transportation, such as logistics, delivery services and agriculture. The escalating fuel costs have added significant financial pressure, leading to the increased operational expenses, reduced profit margins, and in some cases, layoffs and closures. So this not only jeopardizes the livelihoods of countless individuals but also hampers economic growth and stability. ठीक है, तो ये एक पैराग्राफ आपने लिख दिया। फिर आपने एक और पैराग्राफ है बॉडी में, और इस पैराग्राफ में आप जो है वो जो कंसर्न डिपार्टमेंट्स हैं या गवर्नमेंट है उसको जो है वो एड्रेस करेंगे, उनसे बात करेंगे। So it is crucial for the government and relevant authorities to take immediate action to address this issue. Measures should be implemented to stabilize and regulate fuel prices, ensuring affordability and accessibility for the general public. Furthermore, increased investment in renewable energy infrastructure and incentives for sustainable transportation can alleviate the dependence on fossil fuels and promote a greener future. ठीक है, तो ये आपने गवर्नमेंट को एड्रेस कर दिया। ठीक है, उसके बाद फिर आपने और जो पॉलिसी मेकर्स हैं या स्टेक होल्डर्स हैं जो इसमें इन्वॉल्व लोग हैं उनको भी आपने यहाँ पे रिक्वेस्ट करना है। I urge policy makers, industry stakeholders and citizens to engage in a constructive dialogue and work collaboratively towards finding effective solutions.
The impact of rising fuel prices extends far beyond individual wallets. It affects the economy, the environment and the overall well-being of our society. तो ये आपने सेकंड लास्ट पैराग्राफ लिख दिया और अब हम लास्ट पैराग्राफ लिखेंगे जो कि कंक्लूडिंग पैराग्राफ होगा हमारे लेटर का। तो इसमें हम इस तरह लिख सकते हैं, I hope that through this letter we can raise awareness about the adverse consequences of soaring fuel prices and ignite meaningful discussions and actions that will lead to positive change. ठीक है, तो ये आपने फाइनल जो है वो पैराग्राफ था, लास्ट पैराग्राफ जो था लेटर का वो लिख दिया, लेटर को कंक्लूड कर दिया, एंड कर दिया। ठीक है, उसके बाद फिर आपने क्या लिखना है, उसके बाद आपने एक लाइन की स्पेसिंग देनी, एक लाइन की जगह छोड़नी और फिर क्या लिखना है, यूर्स ट्रूली। अब यूर्स ट्रूली में देखें, यूर्स का वाई कैपिटल होगा और ट्रूली का जो टी है वो कैपिटल नहीं होगा। ठीक है, इस बात को अपने ज़हन में रखना है कि ट्रूली का जो फर्स्ट लेटर है इस वर्ड का टी वो स्मॉल होगा। उसके बाद आपने कॉमा लगाना है। ठीक है, फिर उसके बाद आपने इससे नेक्स्ट लाइन में क्या लिखना है, X Y Z, X dot Y dot Z और फिर एंड पे फिर डॉट। XYZ capital में होना चाहिए, एक्स के बाद भी डॉट है, वाई के बाद भी डॉट है और जेड के बाद भी डॉट है। तो इस तरह आपने लेटर्स को लिखना है। ये लेटर का जो बोर्ड की तरफ से जो प्रेस्क्राइब्ड format है वो ये है। क्लास 11 इंग्लिश जो है उसके एग्ज़ाम में आपने फेडरल बोर्ड के पेपर में आपने इस तरह से एग्जैक्टली इसी तरह से आपने लेटर को जो है वो राइट करना है ताकि आपके इसमें फुल मार्क्स आ सकें।